News आपके साथ मैं हूं रचना। शुरुआत करेंगे दुनिया के सबसे तेज बुलेटिन News ट्रिपल टू की, जिसमें हम आपको दिखाएंगे सिर्फ बाईस मिनट में देश दुनिया की दो सौ बाईस बड़ी खबरें।
और आपके साथ मैं हूं राकेश पांडे। सिर्फ बाईस मिनट आप हमारे साथ बने रहिए। इस बाईस मिनट में देश, दुनिया और खेल जगत की तमाम बड़ी खबरें हम आपको देंगे। गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर को रक्षा मंत्री बनाया जा सकता है।
पर्रिकर ने दिल्ली में पीएम मोदी और बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह से मुलाकात की।
हालांकि पर्रिकर ने कहा कि इस दौरान कैबिनेट में आने को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई।
पर्रिकर की छवि बेहद साफ सुथरे और फैसला लेने वाले नेता की है, लिहाजा मोदी उन्हें रक्षा मंत्री के तौर पर चाहते हैं।
आई I T graduate Parrikar दूसरी बार गोवा के सी एम का कार्यकाल संभाल रहे हैं और अपनी सादगी के लिए काफी चर्चित है।
आपको बता दें कि पर्रिकर ने ही साल दो हज़ार तेरह में गोवा में हुई बैठक बीजेपी की बैठक में मोदी का नाम पीएम पद के लिए सबसे पहले आगे किया था।
सूत्रों के हवाले से खबर है कि गोवा विधानसभा के मौजूदा स्पीकर राजेंद्र आर्लेकर को नया सी एम बनाया जा सकता है।
सूत्रों के हवाले से खबर है कि मोदी मंत्रिमंडल का पहला विस्तार नौ नवंबर को होगा।
सूत्रों के हवाले से खबर है कि कैबिनेट विस्तार
मोदी मंत्रिमंडल का पहला विस्तार नौ नवंबर को होगा।
सूत्रों के हवाले से खबर है कि कैबिनेट विस्तार में दस नए मंत्री शामिल किए जाएंगे।
इसके अलावा हरियाणा के दिग्गज जाट नेता चौधरी बीरेंद्र सिंह, उदित राज और गिरिराज सिंह को भी मौका मिल सकता है।
इनमें बीजेपी नेता यशवंत सिन्हा के बेटे जयंत सिन्हा और हंसराज अहिर के नाम भी शामिल हैं।
शुक्रवार को चुनाव आयोग की बैठक बुलाई गई है। माना जा रहा है कि इसी दिन दिल्ली विधानसभा चुनाव का ऐलान हो सकता है।
चर्चा है कि दिल्ली में जनवरी या फरवरी में चुनाव हो सकते हैं।
राष्ट्रपति की मोहर के बाद आधिकारिक तौर पर दिल्ली विधानसभा भंग हो गई है।
दिल्ली विधानसभा भंग होने के बाद चुनाव आयोग ने उपचुनाव को भी रद्द कर दिया है।
दिल्ली के मेहरौली, कृष्णानगर और तुगलकाबाद में उपचुनाव होने थे।
दिल्ली में चुनाव की आहट के साथ ही आम आदमी पार्टी पोस्टर लेकर सामने आ गई है।
आपके पोस्टर में मोदी सरकार के एक सौ पचास दिनों के कामकाज पर सवाल उठाए गए हैं।
केजरीवाल के पोस्टर में लिखा गया है कि बीजेपी ने डेढ़ सौ दिनों में पानी के बिल दोगुने कर दिए।
पोस्टर में यह भी लिखा है कि उनचास दिन की आप सरकार के दौरान पानी बिल माफ कर दिया गया था।
केजरीवाल ने कहा कि बीजेपी उनसे डर रही है, इसलिए किसी को सी एम प्रोजेक्ट नहीं कर रही।
केजरीवाल चुनाव में दिल्ली नगर निगम यानी कि एम सी डी के कामकाज को मुद्दा बनाने वाले हैं।
केजरीवाल ने ट्वीट कर लिखा कि क्या बीजेपी बताएगी कि सात साल से एम सी डी में रहते उसने क्या क्या किए।
आम आदमी पार्टी के नेता मनीष सिसोदिया ने कहा कि हम उनचास दिन ही सरकार में रहे तो बात इसकी ही तो करेंगे।
उनचास दिनों के प्रदर्शन पर केजरीवाल के चुनाव लड़ने के ऐलान पर बीजेपी ने निशाना साधा है।
दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष सतीश उपाध्याय ने कहा कि उनचास दिन तक तो वो सिर्फ धरना प्रदर्शन करते रहे।
सतीश उपाध्याय ने यह भी कहा कि एम सी डी में भ्रष्टाचार का केजरीवाल का आरोप बेबुनियाद है।
दिल्ली की पूर्व सी एम शीला दीक्षित ने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है।
सी एम पद के सवाल पर शीला ने कहा कि इस पद के लिए अब उनका कोई मन नहीं।
दिल्ली प्रदेश बीजेपी की लगातार दूसरे दिन बैठक हुई। बैठक में चुनावी रणनीति बनाई गई।
बैठक में सोशल मीडिया के जरिए चुनाव प्रचार को लेकर रूपरेखा बनाई गई।
बीजेपी ने तय किया कि इस बार सभी सत्तर विधानसभा सीटों पर सर्वे के आधार पर उम्मीदवार तय होंगे।
सूत्रों की माने तो चुनाव आयोग जल्द ही आम आदमी पार्टी को डिफॉल्टर घोषित कर सकता है।
सूत्रों के मुताबिक लोकसभा चुनाव के छह महीने बाद भी आम आदमी पार्टी ने चुनावी खर्च का ब्यौरा नहीं दिया।
चुनाव आयोग ने पार्टियों को छब्बीस अगस्त तक खर्च का ब्यौरा देने के लिए कहा था।
सूत्रों से खबर है कि चुनाव आयोग ने डिफॉल्टर पार्टियों की लिस्ट तैयार की है, जिसमें आम आदमी पार्टी का भी नाम है।
महाराष्ट्र में बीजेपी शिवसेना में बढ़ते टकराव के बीच योग गुरु बाबा रामदेव ने दखल दिया है।
बाबा रामदेव ने निर्दलीय विधायक रवि राणा के जरिए उद्धव को संदेश पहुंचाया है।
रामदेव ने कहा कि शिवसेना को बीजेपी के साथ आना चाहिए और दोनों को मिलकर सरकार चलानी चाहिए।
शिवसेना ने रविवार को अहम बैठक बुलाई, जिसमें बीजेपी के साथ सरकार में शामिल होने या नहीं होने पर फैसला होगा।
सूत्रों से खबर है कि शिवसेना ने एक बार फिर डिप्टी सी एम के पद की मांग की है।
शिवसेना की तरफ से एक बार फिर से मांग उठने के बाद कयास लगाए जा रहे हैं कि वो विपक्ष में बैठने की तैयारी में है।
शिवसेना उन्नीस सौ पंचानवे के तहत समझौता चाहती है, जब छोटे पार्टनर बीजेपी को डिप्टी सी एम का पद दिया गया था।
शिवसेना जहां डिप्टी सी एम की मांग कर रही है, वहीं बीजेपी इससे इनकार कर रही है।
महाराष्ट्र के सी एम देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि उन्हें शिवसेना के किसी अल्टीमेटम के बारे में पता नहीं है।
सी एम ने कहा कि शिवसेना से फिलहाल बातचीत जारी है। खबर थी कि शिवसेना ने बीजेपी को अल्टीमेटम दिया है।
फडणवीस ने यह भी कहा कि सरकार पहले सदन में विश्वास मत हासिल करेगी, उसके बाद ही मंत्रिमंडल विस्तार किया जाएगा।
मुंबई में महाराष्ट्र Congress के प्रतिनिधिमंडल ने सी एम देवेंद्र फडणवीस से मुलाकात की और उन्हें महत्वपूर्ण मुद्दों पर ज्ञापन सौंपा।
ज्ञापन में अहमदनगर जिले में तीन दलितों की हत्या के आरोपियों की जल्द गिरफ्तारी की भी मांग शामिल है।
Congress ने चेतावनी देते हुए कहा कि अगर उनकी मांगे नहीं मानी गई तो वो सरकार के खिलाफ आंदोलन चलाएंगे।
महाराष्ट्र के वित्त मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने कहा कि राज्य पर जो तीन लाख करोड़ का कर्ज है उस पर सरकार श्वेत पत्र लाएगी।
जानी मानी मैगजीन फोर्ब्स ने दुनिया के सबसे ताकतवर लोगों की सूची जारी कर दी है।
इस लिस्ट में प्रधानमंत्री Narendra Modi पंद्रहवें नंबर पर है।
फोर्ब्स ने लिखा है कि India का यह नया रॉकस्टार bollywood से नहीं बल्कि जनता के चुने हुए भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi हैं।
पी एम मोदी के अलावा छत्तीसवें नंबर पर मशहूर उद्योगपति मुकेश अंबानी का भी नाम है।
हालांकि पिछली बार इक्कीसवें नंबर पर रहने वाली Congress अध्यक्ष सोनिया गांधी को इस बार जगह नहीं मिली है।
अंबानी के बाद इस लिस्ट में भारतीय मूल के लक्ष्मी निवास मित्तल को सत्तावनवां स्थान दिया गया है।
इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट के भारतीय मूल के सी ई ओ सत्या नडेला को इस लिस्ट में चौसठवां स्थान मिला है।
बहत्तर लोगों की इस लिस्ट में अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा को पछाड़कर रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन फिर पहले नंबर पर है।
इसके अलावा चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग तीसरे, पोप फ्रांसिस चौथे और जर्मन चांसलर एंजेला मर्केल को पांचवें नंबर पर जगह दी गई है।
इस साल मोदी समेत बारह लोगों को पहली बार इस सूची में शामिल किया गया है।
आतंकी एहसानुल्लाह ने प्रधानमंत्री मोदी को धमकी देते हुए कहा कि वो कश्मीर और गुजरात का बदला लेगा।
आतंकी हमले को देखते हुए पीएम मोदी की रैलियों और जनसभाओं में सुरक्षा बढ़ा दी गई है।
आतंकी एहसानुल्लाह ने कहा कि वाघा बॉर्डर पर हुआ हमला पाकिस्तान और भारत दोनों देशों की हुकूमतों को संदेश देने के लिए था।
आतंकी संगठन का कहना है कि उसका अगला मकसद प्रधानमंत्री Narendra Modi से बदला लेना है।
अमेरिका के बाद ऑस्ट्रेलिया में पीएम मोदी के शानदार स्वागत की तैयारी की जा रही है।
प्रधानमंत्री के स्वागत के लिए सिडनी और मेलबर्न के बीच विशेष ट्रेन चलाने की योजना है।
भारतीय समुदाय के लोगों के लिए चलाई जा रही इस ट्रेन का नाम मोदी एक्सप्रेस दिया गया है।
मोदी पंद्रह नवंबर से अठारह नवंबर तक ऑस्ट्रेलियाई दौरे पर होंगे। ऑस्ट्रेलिया के चार शहरों का दौरा करने वाले मोदी पहले भारतीय पीएम होंगे।
बिहार के सीएम जीतन राम मांझी एक बार फिर से विवादों में है। इस बार दामाद को पीए बनाने पर वो विपक्ष के निशाने पर है।
हालांकि विवाद बढ़ता देख सीएम के दामाद देवेंद्र कुमार ने इस्तीफा दे दिया है।
वहीं सीएम जीतन राम मांझी ने इस मामले पर कहा कि आरोप तो हम लोगों पर लगते रहते हैं, ये कोई इश्यू नहीं है।
मांझी से जब पूछा गया कि क्या उन्होंने दो हज़ार के नियम का उल्लंघन किया तो उन्होंने कहा कि वो इसकी जांच कराएंगे।
वहीं बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और जेडीयू नेता नीतीश कुमार ने पत्रकारों के सवालों का कोई जवाब नहीं दिया।
वहीं बिहार के कोऑपरेटिव मंत्री जयकुमार सिंह ने जीतन राम मांझी का बचाव किया।
उन्होंने कहा कि सीएम ने जानबूझकर नहीं किया होगा।
वहीं जेडीयू नेता केसी त्यागी ने सीएम को हिदायत देते हुए कहा कि उन्हें ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे जनता के बीच गलत संदेश जाए।
वहीं बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और बीजेपी नेता सुशील मोदी ने इसे लोकतंत्र का मजाक बताया।
उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि जीतन राम मांझी को सीएम पद से हटाने के लिए नीतीश कुमार के समर्थकों की यह चाल है।
दरअसल साल दो हज़ार में तत्कालीन मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के एक नियम बनाया गया था जिसमें कोई भी मंत्री या उप मुख्यमंत्री अपने किसी रिश्तेदार को अपना पीए नहीं रख सकता।
यहां तक कि मंत्री या मुख्यमंत्री को अपना पीए रखते वक्त यह शपथ पत्र भी देना होगा कि पीए उनका रिश्तेदार नहीं।
जमीन सौदे में नियमों की अनदेखी के आरोपों के बाद रॉबर्ट वाड्रा ने अपनी चार कंपनियां बंद कर दी हैं।
एक अंग्रेजी अखबार के हवाले से आई खबर के मुताबिक रॉबर्ट वाड्रा जल्द ही अपनी बाकी दो और कंपनियों पर ताला लगा सकते हैं।
रॉबर्ट वाड्रा ने चारों कंपनियां दो हज़ार बारह में शुरू की थी। अखबार की माने तो बाकी की बची दो कंपनियों पर भी जल्द ही ताला लगने वाला है।
हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि रॉबर्ट वाड्रा के खिलाफ काफी शिकायतें आ रही हैं, पड़ताल के बाद इन पर कार्रवाई की जाएगी।
हरियाणा कैबिनेट बैठक में सोलह मई के बाद पिछली सरकार के लिए फैसलों की समीक्षा करने का निर्णय लिया गया है।
खट्टर सरकार ने अगले साल जनवरी से पेंशन राशि एक हजार से बारह सौ करने का फैसला किया है।
रक्षा मंत्री अरुण जेटली ने कहा कि भारत पाकिस्तान से बातचीत करने को तैयार है, लेकिन पहले पाक तय करे कि भारत से बात करना चाहता है या फिर भारत को तोड़ने वालों से।
जेटली ने कहा कि हम पाकिस्तान के साथ बातचीत करने और रिश्ते को सामान्य करने के इच्छुक हैं, लेकिन इसके लिए कुछ सीमाएं हैं जिसे पाकिस्तान को मानना होगा।
पाकिस्तान ने एक बार फिर से सीजफायर का उल्लंघन किया। एल ओ सी पर मेंढर सेक्टर के सोनागली में बीती रात पाकिस्तान ने जोरदार फायरिंग की।
बी एस पी सुप्रीमो मायावती ने पार्टी छोड़ चुके अखिलेश दास पर सनसनीखेज आरोप लगाए।
माया ने दावा किया कि अखिलेश ने राज्यसभा टिकट के लिए सौ करोड़ की पेशकश की थी।
वहीं अखिलेश दास ने उल्टे आरोप लगाए कि मायावती ने पैसे लेकर विधानसभा के लिए टिकट बांटे थे।
बी एस पी ने राज्यसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है।
मायावती ने दो सीटों पर दलित उम्मीदवार राजाराम और वीर सिंह को उतारा है।
नाबालिग से बलात्कार के चलते जेल में बंद आसाराम की ओजस्वी पार्टी दिल्ली, झारखंड और जम्मू कश्मीर में चुनाव लड़ेगी।
आसाराम की ओजस्वी पार्टी महंगाई, भ्रष्टाचार जैसे मुद्दों को छोड़कर आसाराम को जेल से बाहर लाने के मुद्दे पर चुनाव लड़ेगी।
जलवायु परिवर्तन पर सरकार की नीतियां तय करने वाले पी एम के पैनल में फेरबदल करते हुए सुनीता नारायण को पैनल से हटा दिया गया। उनकी जगह जे एम मॉस्कर को लाया गया।
प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली इस अठारह सदस्यीय समिति में आर के पचौरी को भी शामिल किया गया है।
पचौरी उस वक्त जलवायु परिवर्तन संबंधी इंटर गवर्नमेंटल पैनल के अध्यक्ष थे जब इस संस्था को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को जापान के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से नवाजा गया है। जापान से मैत्री संबंध बढ़ाने के लिए टोक्यो में उन्हें ये अवार्ड मिला।
यू पी सरकार ने अपनी महत्वाकांक्षी समाजवादी पेंशन योजना की शुरुआत कर दी है। इस योजना के तहत परिवार के मुखिया को हर महीने पांच सौ रुपए की पेंशन मिलेगी।
यू पी सरकार के इस फैसले से चालीस लाख परिवारों को फायदा मिलेगा।
आम आदमी पार्टी के विधायक राजेश गर्ग के खिलाफ छेड़छाड़ का केस दर्ज किया गया है।
दरअसल कुछ महीने पहले कम्युनिटी सेंटर की बुकिंग को लेकर आप विधायक राजेश गर्ग और बी जे पी नेता शोभा गुप्ता में झगड़ा हुआ था।
लखनऊ में समाजवादी पार्टी के पूर्व विधायक आर ए उस्मानी को फोन पर बम से उड़ाने की धमकी मिली है।
गृहमंत्री राजनाथ सिंह इंटरपोल की बैठक में हिस्सा लेने के लिए इजराइल गए हैं।
आज राजनाथ सिंह की इजरायली पी एम बेंजामिन नेतन्याहू से मुलाकात हो सकती है।
लखनऊ के ठाकुरगंज इलाके में एक मां पर अपने दो मासूम बच्चों की हत्या का आरोप लगा है।
बताया जा रहा है कि अंधविश्वास के चलते आरोपी महिला ने अपने बच्चों का सिर कुचल दिया।
वारदात की खबर पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने महिला को गिरफ्तार कर लिया।
बिहार के भोजपुर में आठ साल की मासूम बच्ची की रेप के बाद हत्या कर दी गई।
वारदात को अंजाम देने के बाद कातिल ने बच्ची की लाश को बगीचे में फेंक दिया।
गांव के लोगों ने आरोपी को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया।
दिल्ली में एक नर्स के घर से चोरों ने पच्चीस लाख रुपए की चोरी की।
पीड़ित नर्स का घर एम्स रेजिडेंस कॉम्प्लेक्स में है।
चोरों ने वारदात को उस वक्त अंजाम दिया जब घर में कोई नहीं था।
पीड़ित कविता शर्मा ने अपनी बेटी की शादी के लिए रुपए और गहने रखे थे।
दिल्ली के डिफेंस कॉलोनी इलाके के पीछे बनी झुग्गियों में आग लगने से हड़कंप मच गया। आग की चपेट में आकर बड़ी संख्या में झुग्गियां जलकर राख हो गई।
आग कैसे लगी फिलहाल ये पता नहीं चल पाया है। आग लगने की खबर पाकर मौके पर पहुंची दमकल की गाड़ियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया।
पंजाब के गुरदासपुर में एक तेज रफ्तार बस ने युवक को रौंद दिया।
हादसे के बाद ड्राइवर फरार हो गया। हादसे से गुस्साए लोगों ने बस में जमकर तोड़फोड़ की।
छत्तीसगढ़ के जगदलपुर में एक स्टूडियो में आग लग गई, जिससे स्टूडियो पूरी तरह खाक हो गया।
गनीमत यह रही कि इस हादसे में कोई हताहत या जख्मी नहीं हुआ और वक्त रहते आग पर काबू पा लिया गया।
गाजियाबाद में पुलिस ने ऑपरेशन स्माइल के तहत दो सौ बीस बच्चों को बरामद किया है।
इनमें से एक सौ अट्ठावन बच्चों को पुलिस ने उनके मां बाप को सौंप दिया।
बाकी बच्चे या तो घर जाना नहीं चाहते थे या उनके मां बाप उन्हें पास नहीं रखना चाहते थे।
आगरा में चंबल नदी में यात्रियों से भरी हुई नाव पलट गई।
नाव में सौ से ज्यादा लोग सवार थे, नब्बे लोग तैरकर किसी तरह बाहर आ गए।
दस से ज्यादा लोग अभी भी लापता हैं। गोताखोर उनकी तलाश में जुटे हैं।
मुंबई से सटे ठाणे में एक सिरफिरे आशिक ने एक तरफा प्यार में नाबालिग लड़की की हत्या कर दी।
आरोपी ने लड़की के घर में घुसकर उस पर चाकू से कई वार किए।
लड़की के बाप पर भी उसने जानलेवा हमला किया।
लड़की ने अस्पताल में दम तोड़ दिया, जबकि पिता की स्थिति गंभीर है।
शादी से इनकार करने पर आरोपी ने लड़की और उसके पिता पर हमला किया था।
आरोपी पुलिस की गिरफ्त में है, उसे अपने किए पर कोई पछतावा नहीं है।
कानपुर के ज्योति हत्याकांड में आरोपी पीयूष के पिता, मां और दो भाइयों को सी जी एम कोर्ट से जमानत मिल गई।
इन चारों ने कोर्ट में सरेंडर किया था। उनकी दलील सुनने के बाद कोर्ट ने चारों को जमानत दे दी।
झारखंड के धनबाद में आतंकी संगठन आईसिस के तीन संदिग्ध समर्थकों को पुलिस ने हिरासत में लिया है।
मुहर्रम के दिन एक शख्स ने वो टी शर्ट पहन रखी थी जिस पर आईसिस और पाकिस्तान लिखा था।
संदिग्ध शख्स ने इस दौरान पाकिस्तान का झंडा भी लहराया था।
पुलिस ने इस मामले को गंभीरता से लेते हुए उस संदिग्ध को पकड़ लिया।
पुलिस ने उस प्रिंटिंग प्रेस के मालिक को भी हिरासत में लिया जिसके यहां यह टी शर्ट प्रिंट की गई थी।
साथ ही पुलिस ने इस टी शर्ट को बेचने वाले शख्स को भी धर दबोचा।
पुलिस इनसे पूछताछ कर यह पता लगा रही है कि आतंकी संगठन आईसिस से इनका कोई ताल्लुक है या नहीं।
वहीं आरोपियों के घर वालों की शिकायत है कि पुलिस ने निर्दोष लोगों को पकड़ रखा है।
महाराष्ट्र के पुणे में कांटों के ढेर पर चलने की हैरान करने वाली तस्वीर सामने आई है।
शिवोत्सव के मौके पर यहां लोग कांटों के ढेर पर से गुजरे।
कोई कांटों के ढेर पर छलांग लगा रहा था तो कोई उसके ऊपर से गुजर रहा था।
मान्यता है कि ऐसा करने से गांव में एकजुटता बनी रहती है।
अंधविश्वास की यह परंपरा कई सालों से चली आ रही है।
झारखंड के खूंटी में मानव तस्करी के आरोप में गिरफ्तार पन्नालाल के पास करोड़ों की संपत्ति होने का पता चला है।
पुलिस के मुताबिक लड़कियों को अच्छी नौकरी का झांसा देकर पन्नालाल उन्हें प्लेसमेंट एजेंसियों को सौंप देता था।
दिल्ली, कोलकाता जैसे शहरों में काम करने वाली एजेंसियों से पन्नालाल को काफी कमीशन मिलता था।
चिंकारा शिकार मामले में सलमान खान पर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है।
चिंकारा शिकार मामले में राजस्थान सरकार ने हाईकोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी।
उधर Salman Khan hit and run case में चौबीस नवंबर तक सुनवाई टल गई है।
पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने हरियाणा के संत रामपाल के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया है।
कोर्ट ने पुलिस को उन्हें गिरफ्तार कर दस नवंबर तक पेश करने का आदेश दिया है।
उधर संत रामपाल के खिलाफ वारंट जारी करने पर बवाल खड़ा हो गया है।
चंडीगढ़ में संत रामपाल के समर्थकों ने भारी हंगामा किया, जिसके बाद चंडीगढ़ में धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई है।
संत रामपाल पर सरकारी जमीन पर कब्जे और हत्या का मामला चल रहा है।
हाईकोर्ट ने दो बार निजी तौर पर उन्हें पेश होने का आदेश दिया था, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, जिस पर कोर्ट ने वारंट जारी किया है।
लोगों पर महंगाई की एक और मार पड़ी है। गुड़गांव में सी एन जी और पी एन जी के दामों में भारी बढ़ोतरी की गई है।
सी एन जी के दाम बढ़ने से ऑटो किराए में भी इजाफा हो सकता है।
गुड़गांव में सी एन जी के दामों में प्रति किलो पांच रुपए की बढ़ोतरी की गई है, तो वहीं पी एन जी के दाम चार रुपए चौबीस पैसे प्रति किलो के हिसाब से बढ़े हैं।
अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेल की कीमतों में आई कमी के चलते पेट्रोल और डीजल एक बार फिर सस्ता हो सकता है।
बुधवार को कच्चे तेल के दाम अस्सी डॉलर प्रति बैरल पहुंच गए हैं।
दिल्ली के शास्त्री पार्क इलाके में रिक्शा चालकों ने जोरदार प्रदर्शन किया और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी का पुतला फूंका।
प्रदर्शनकारी जल्द से जल्द ई रिक्शा चलाने की मांग कर रहे हैं। कोर्ट ने ई रिक्शा पर रोक लगा रखी है।
महाराष्ट्र के कोल्हापुर में बी एस एन एल के एक ऑफिस को नगर निगम ने सील कर दिया।
बी एस एन एल ने दो हज़ार सात से प्रॉपर्टी टैक्स नहीं जमा किया था, जिसको लेकर यह कार्रवाई की गई।
राजस्थान के अजमेर में उस वक्त हड़कंप मच गया जब एक हॉट एयर बैलून अजमेर की सेंट्रल जेल परिसर में उतर गया।
इस बलून में वेस्टइंडीज की दो महिला पर्यटक और एक बलून ऑपरेटर सवार थे।
यह हॉट एयर बैलून पुष्कर मेले से उड़ा था। बैलून ऑपरेटर का कहना है कि उड़ान के कुछ ही देर बाद वो दिशा भटक गया।
अजमेर की सेंट्रल जेल में इस तरह से हॉट एयर बलून की लैंडिंग ने सुरक्षा व्यवस्था को लेकर बड़े सवाल खड़े कर दिए हैं।
जेल में कई खूंखार कैदी बंद हैं, ऐसे में आपराधिक प्रवृत्ति के लोग इसका फायदा उठा सकते हैं।
वहीं अजमेर की सेंट्रल जेल प्रशासन ने बलून कंपनी और उसके पायलट के खिलाफ अजमेर के सिविल लाइन थाने में शिकायत दर्ज करवाई है।
वहीं जिलाधिकारी ने इस पूरे मामले में जांच के आदेश भी दिए।
दरअसल पुष्कर से विदेशी सैलानियों को लेकर तीन हॉट एयर बलून उड़े थे, जिनमें से दो अपनी दिशा भटक गए।
इनमें से एक सेंट्रल जेल और दूसरा एक स्कूल के मैदान में उतरा। दोनों बैलून चार मीट चार सीटर थे।
बिहार के सासाराम में एक ट्रक ने साइकिल सवार छात्र को कुचल दिया। छात्र की मौत से भड़के लोगों ने जमकर हंगामा किया और कई गाड़ियों में जमकर तोड़फोड़ की।
गुस्साए लोगों का आरोप है कि पुलिस वाले पैसे लेकर अवैध रूप से पत्थर लदे ट्रक नो एंट्री जोन से पार कराते हैं।
मुंबई के बांद्रा वर्ली सीलिंग पर एक युवक के ड्रामे के चलते ढाई घंटे हड़कंप मचा रहा।
चौबीस साल का ये युवक खुदकुशी के इरादे से बांद्रा वर्ली सीलिंग पर पहुंचा और सीलिंग की रेलिंग पर पकड़कर लटक गया।
ये युवक रेलिंग से लटका रहा और कूदकर जान देने की धमकी देता रहा।
कुछ देर बाद युवक सीलिंग से नीचे समंदर में कूद भी गया, लेकिन समंदर में तैनात पुलिस और मछुआरों ने उसे बचा लिया।
युवक का कहना था कि वो एक होटल में काम करता है और उसका मालिक उसे तीन महीने से वेतन नहीं दे रहा।
जांच में युवक की बात गलत साबित हुई। बाद में पता चला कि वो मानसिक रूप से बीमार है।
सिखों के पहले गुरु श्री गुरु नानक देव के प्रकाश पर्व की पूर्व संध्या पर अमृतसर में गोल्डन टेम्पल को लाइट से सजाया गया।
प्रकाश पर्व के मौके पर आज यहां आतिशबाजी भी की जाएगी।
गाजियाबाद के लोनी इलाके में पुलिस के साथ हुई मुठभेड़ के दौरान बदमाश पकड़ा गया।
बदमाश की निशानदेही पर उसके दो और साथी भी गिरफ्तार किए गए।
यूपी के मथुरा में बदमाशों ने एक सिपाही की लोहे के रॉड से पीट पीट कर हत्या कर दी।
महाराष्ट्र के नाला सोपारा में बदमाशों ने एक बिल्डर की गोली मारकर हत्या कर दी।
गाजियाबाद पुलिस ने ऐसे शातिर वाहन चोर गैंग का पर्दाफाश किया है जिसके सरगना ने खुद अपने ऊपर पचास हजार का इनाम घोषित कर रखा था।